Hello everyone, welcome to MS Study Guru. आज की इस वीडियो में आपके लिए एक नया अपडेट लेके आई हूँ, तो सभी इस नोटिस को ध्यान से सुनना, आप सबके लिए ये नोटिस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो ये देखिए, जो हमारा नेट का टेस्ट होता है, जिसमें अब तक दो ही चीज़ें थी कि अगर नेट क्लियर होता है तो या तो आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल हो या तो दोनों चीज़ों के लिए एलिजिबल हो, assistant professor and JRF. But अब यहाँ पे एक नया अपडेट देखने को मिला है, हम सारा नोटिस ध्यान से पढ़ेंगे, अब वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल्स दी गई हैं, मेरे Telegram का लिंक, मेरी एप्लीकेशन का लिंक जहाँ पे कोर्सेज अवेलेबल हैं, एंड मेरी बुक्स का लिंक भी आपको दिया गया। तो ये देखिए, अब इस नोटिस में ये कहा गया है कि अभी यहाँ से आप काम की बात पढ़िए, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ जो हैं <coughs> वो एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करवाती हैं पीएचडी प्रोग्राम्स के लिए, जिससे स्टूडेंट्स को काफ़ी सारे पीएचडी एंट्रेंस टेस्ट लिखने पड़ते हैं। तो स्टूडेंट्स की हेल्प करने के लिए यहाँ पे एक नई पॉलिसी बनाई गई है, नई चीज़ यहाँ पे इम्प्लीमेंट ये की गई है कि अब जो आपका ये नेट होगा ना, इसके लिए आपको एक नया क्राइटेरिया दिया गया है कि पीएचडी के लिए भी, एडमिशन के लिए भी आप एलिजिबल हो जाएंगे। कैसे, ये देखिए, तो वो कहते हैं कि जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है ना 2020 को, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए Ugc constituted an expert committee एक बैठाई गई, और इस एक्सपर्ट कमेटी में ये डिसाइड किया गया कि आपकी जो नेट की स्कोर है ये यूज़ की जाएगी for admission to PhD program. ठीक है, नेट की स्कोर को ही आपकी पीएचडी एडमिशन के लिए यूज़ किया जाएगा। तो वो कहता है कि जून 2024 ऑनवर्ड्स नेट कैंडिडेट्स जो हैं will be declared eligible in three categories. Three तीन कैटेगरीज में वो एलिजिबल किए जाएंगे। जो सबसे अच्छी मेरिट, जिसके सबसे अच्छे नंबर आ रहे हैं, पहली कैटेगरी का वो बच्चा दो चीज़ों के लिए एलिजिबल है, पीएचडी के लिए भी एलिजिबल है, जेआरएफ, तीन चीज़ों के लिए, पीएचडी में एडमिशन के लिए भी एलिजिबल है, जेआरएफ के लिए भी एलिजिबल है, असिस्टेंट प्रोफेसर की अपॉइंटमेंट के लिए भी एलिजिबल है। ठीक है, दूसरी कैटेगरी है यहाँ पे जो नेट के लिए, यानी कि सिर्फ लेक्चरशिप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल है, जेआरएफ के लिए वो एलिजिबल नहीं है, बट विदाउट जेआरएफ वो पीएचडी एडमिशन के लिए बिल्कुल एलिजिबल है। ठीक है, तीसरी कैटेगरी यहाँ पे बनाई गई है जिसमें पीएचडी प्रोग्राम में ही सिर्फ वो एलिजिबल है, ना ही असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल है, ना ही जेआरएफ के लिए एलिजिबल है। कहने का मतलब कि अगर आप इन तीनों में से किसी भी कैटेगरी में नेट क्लियर करते हो ना, तो आपको पीएचडी एडमिशन के लिए एलिजिबल बिल्कुल माना जा रहा है। ठीक है, तीनों कैटेगरीज में किसी भी कैटेगरी में नेट क्लियर कर रहे हो, सबसे लोएस्ट कैटेगरी में भी नेट क्लियर कर रहे हो, सबसे कम नंबरों में भी अगर क्लियर कर रहे हो तो नेट नहीं है, मतलब असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल नहीं हो, जेआरएफ के लिए नहीं हो, बट पीएचडी के लिए तब भी आप एलिजिबल हो रहे हो। ठीक है, तो ये देखिए, इसको और क्लियर समझने के लिए नीचे चलिए।
वही चीज़ है यहाँ पे, पहली कैटेगरी इसमें जे आर एफ तीनों के लिए एलिजिबल हो, J R F, J R F assistant professor and P H D admission. दूसरी कैटेगरी में आप जे आर एफ के लिए एलिजिबल नहीं हो, but assistant professor and P H D admission के लिए बिल्कुल एलिजिबल हो। तीसरी कैटेगरी है जिसमें सिर्फ और सिर्फ पी एच डी एडमिशन के लिए ही आप एलिजिबल हो, ठीक है। तो वो कहता है कि जो नेट का रिजल्ट है आपका वो परसेंटाइल जो है उसमें दिया जाएगा और साथ में मार्क्स भी दिए जाएंगे और यही मार्क्स आपके यूज़ होंगे पीएचडी एडमिशन के लिए, ठीक है। ये देखिए यहाँ से पढ़िए, कहता है for students who qualify in categories two and three, ठीक है, मतलब जिनका जे आर एफ क्लियर नहीं हुआ उसमें क्या होगा कि सेवेंटी परसेंट वेटेज दी जाएगी आपका टेस्ट, नेट जो नेट का ये टेस्ट है सेवेंटी परसेंट वेटेज उसको दी जाएगी और थर्टी परसेंट वेटेज दी जाएगी आपके जो इंटरव्यू को, मतलब जो आप इंटरव्यू पीएचडी प्रोग्राम के लिए जो आप इंटरव्यू दे रहे हो थर्टी परसेंट उसको वेटेज दी जाएगी, सेवेंटी परसेंट वेटेज दी जाएगी जो आपका नेट में स्कोर्स हैं उसको, ठीक है। मतलब आपको आ, अलग से इसमें टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं है, जो आपका नेट वाला टेस्ट है वही as a entrance test PhD जो है वो यूज़ होगा, ठीक है। तो वही चीज़ है कि जो पीएचडी एडमिशन है उसमें आपकी नेट के मार्क्स की मेरिट देखी जाएगी और जो इंटरव्यू होगा उसके बाद आपका उसकी मेरिट देखी जाएगी। मतलब अलग से उन्होंने एंट्रेंस टेस्ट का झंझट ख़त्म कर दिया, आपके नेट के जो मार्क्स हैं उसको ही एज ए एंट्रेंस टेस्ट के मार्क्स उन्होंने यूज़ करने का यहाँ पे बात की है, ठीक है। और एक चीज़ यहाँ पे और इम्पॉर्टेंट है कि ये जो मार्क्स नेट के एग्ज़ाम में स्टूडेंट्स के द्वारा ऑब्टेन किए जा रहे हैं ना सेकंड एंड थर्ड कैटेगरी में, वो सिर्फ एक साल के लिए ही वैलिड है, यानी कि आपको क्लियर नेट क्लियर करने के बाद एक साल के अंदर अंदर एडमिशन ले लेनी है पीएचडी में, ठीक है जी। तो ये चीज़ें यहाँ पे मतलब काफ़ी इसमें एंट्रेंस टेस्ट का झंझट ख़त्म करने की बात की गई है और ये एक बहुत ही अच्छा स्टेप लगा मुझे। आप कमेंट्स में बताइए आपको ये स्टेप कैसा लगा, ठीक है। सो अगर आपका जे आर एफ भी क्लियर नहीं होता, नेट भी क्लियर नहीं होता, तो एट द एंड आपको पीएचडी का अलग से एंट्रेंस नहीं देना पड़ेगा, ठीक है ना। तीसरी कैटेगरी में अगर आपका क्लियर हो जाता है थर्ड कैटेगरी में, तो आप उसके स्कोर्स के बेस पर जो है अपनी पीएचडी में एडमिशन ले सकते हैं, इंटरव्यू तो देना ही पड़ता है, है ना। तो ये अपडेट आप सबके लिए है और किसी को कोई इसमें डाउट होगा तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। बाकी हमने तो ये सोचा था कि सिलेबस चेंज का कोई अपडेट आएगा, बट सिलेबस चेंज का अब तक कोई अपडेट नहीं आया, यही अपडेट अभी तक जारी हुआ है आपका यूजीसी का, ठीक है जी। जैसे ही कोई नया अपडेट आएगा I will inform you. Thank you.